नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं Tech House. आपने whatsapp का जो feature है वो अपने एंड्रॉयड और आईओएस मोबाइल के अंदर तो यूज़ किया ही होगा, लेकिन साथ ही में whatsapp जो है अपना सेम feature जो है whatsapp ब्राउज़र के अंदर भी देता है। बहुत सारे ऐसे लोग जो कि कंप्यूटर के ऊपर ज़्यादा काम करते हैं, लाइक मैं अगर अपनी पर्सनल बात करूं तो मेरा जो मोस्ट ऑफ द काम है वो Laptop या कंप्यूटर के ऊपर होता है। तो ऐसे में बार-बार अपनी जो फोकस है वो कंप्यूटर से मोबाइल के ऊपर स्विच करना सिर्फ मैसेज चेक करने के लिए उतना वर्दी नहीं है। तो ऐसे में whatsapp का जो वेब feature है उसका यूज़ करके आप Laptop और कंप्यूटर के ऊपर whatsapp के सारे फीचर्स जो कि आईओएस और एंड्रॉयड की ऐप के अंदर अवेलेबल हैं वो ब्राउज़र के ऊपर भी यूज़ कर सकते हो। कुछ चीज़ें हैं जैसे कि वीडियो कॉल्स है, ऑडियो कॉल्स है, ऐसे feature जो हैं वो यूज़ नहीं कर सकते। बाकी के जितने भी फीचर्स हैं लाइक कॉन्टैक्ट शेयरिंग है, लिंक शेयरिंग है, गैलरी शेयर हुआ, कोई डॉक्यूमेंट शेयरिंग हुआ, वो सारे feature इसके अंदर मिलते हैं। whatsapp ने अपने वेब की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर काफ़ी काम किया है और रिसेंटली ही उन्होंने कुछ नए feature जो हैं वो भी लॉन्च किए हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको उन सभी फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं। इन सभी फीचर्स के अंदर से एक feature ऐसा है कि जो कि काफ़ी मज़ेदार है और वो मेरा पर्सनल फेवरेट है। वो feature जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहला जो feature जो कि whatsapp web के अंदर आता है वो है image editor. जब भी कोई भी इमेज आप जो है whatsapp web के थ्रू जो है शेयर करते हैं तो उससे पहले आप चाहें तो अपनी इमेज को एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के लिए जिसको भी आपको ये फाइल भेजनी है तो वहां आपको जो है अटैचमेंट आइकन के ऊपर क्लिक करना है, गैलरी के ऊपर क्लिक करना है। कोई भी पिक्चर जो आप सेंड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ चूज़ करनी है। चूज़ करने के बाद यहाँ आपको ऊपर कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। आप चाहें तो इमेज के अंदर कुछ इमोजीज जो है वो भी ऐड कर सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है वो है स्टिकर का। स्टिकर भी आप चाहें तो अपने हिसाब से कोई भी स्टिकर जो भी आपने इंस्टॉल कर रखे हैं whatsapp के अंदर वो यूज़ कर सकते हैं। तीसरा, इसके अंदर आप जो है कोई भी चाहे तो टेक्स्ट जो है वो भी लिख सकते हैं और ऐसे करके आप कोई भी इमेज जो है शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है स्केच पेन का, कि आप इस इमेज के ऊपर कोई भी कलर चूज करके यहाँ से और इमेज के ऊपर जो है स्केच कर सकते हैं। अगला ऑप्शन इसके अंदर आपको मिलता है क्रॉप का। कोई भी अगर इमेज भेज रहे हैं और आपको पता है कि यार वो बड़ी इमेज है तो ऐसे में आप उस इमेज को क्रॉप कर सकते हैं और जैसे आप सेंड के ऊपर क्लिक करते हैं तो वो क्रॉप जो इमेज हुई है या जो भी हमने इसके अंदर एडिट किया है वो इमेज जो है आगे वाले के पास पहुंच जाएगी। अगला जो इंपॉर्टेंट feature है वो है link preview का, यानी कोई भी अगर आप लिंक जो है शेयर करते हैं, चाहे वो कोई न्यूज़ है या कोई भी और लिंक, तो उसको आप यहीं पे प्रीव्यू भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मैं एक न्यूज़ का जो लिंक है वो यहाँ पे शेयर करता हूँ।
तो जैसे ही थोड़े टाइम के लिए मैं इस लिंक को यहाँ पे रखता हूँ, यहाँ पे देखिए प्रीव्यू आ चुका है कि Aryan Khan case matter of kidnapping and ransom, जो भी एक न्यूज़ है उसका प्रीव्यू यहीं पे देखने को मिल चुका है। अगर इस लिंक के अंदर अगर कोई इमेज भी अवेलेबल है तो वो भी आपको यहाँ पे साइड में देखने को मिल जाएगी। तीसरा जो feature है वो मेरा पर्सनल फेवरेट है और आपको जब मैं बताऊंगा वो आपको भी काफ़ी पसंद आएगा। अब आप जो है Laptop, कंप्यूटर या डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस का यूज़ करके और आप जो है मल्टीपल डिवाइस एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे भी खास एक feature इसके अंदर ये है कि आप अपने मोबाइल के अंदर अगर इंटरनेट नहीं चल रहा है उसके बिना भी whatsapp web के अंदर ये जो है feature यूज़ कर सकते हैं। पहले ऐसा होता था कि आपको जो है अपने Mobile फ़ोन यानी कि अगर एंड्रॉयड के अंदर WhatsApp है या आईओएस के अंदर, तो वहाँ आपको जो है अपना इंटरनेट कनेक्शन ऑन रखना होता था और तभी आप जो है ब्राउज़र के अंदर WhatsApp का यूज़ कर पाते। तो अब मैं आपको जो है टेस्ट के लिए अपने डिवाइसेस का जो इंटरनेट कनेक्शन है वो बंद करता हूँ और तब आपको डेस्कटॉप के अंदर मैं दिखाता हूँ कैसे ये feature काम करता है। ओके, अभी यहाँ से जो है मैं इंटरनेट कन जो है डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, अभी यहाँ से जो है डिस्कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं जो है ब्राउज़र के अंदर रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद आप देखना कि ये यहाँ से डिस्कनेक्ट नहीं होगा। अदरवाइज आप अगर बीटा प्रोग्राम में नहीं है तो यहाँ पे दिखा देगा कि आप लॉग आउट कर चुके हैं या रिफ़्रेश कर। अब आप चेक कर पाएंगे कि मैं मैसेज भी यहाँ से कर पा रहा हूँ एंड here we go, ये देखिए सिंगल टिक आ चुका है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से मैसेज जो है डिलीवर हो गया है। ये feature जो है बीटा प्रोग्राम में ही अवेलेबल है। तो इसमें आप जो है इंटरनेट भी अगर डिस्कनेक्ट कर देंगे आप अपने Mobile फ़ोन से तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप WhatsApp के अंदर यूज़ कर सकते हैं। WhatsApp के अंदर जो है इतने सारे feature के साथ ही जो है whatsapp web के अंदर भी एंड टू एंड का जो मैसेजेस का इंक्रिप्शन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यानी सिक्योरिटी में कोई कमी नहीं रहेगी। तो आज की वीडियो में whatsapp web के रिगार्डिंग सिर्फ इतनी ही इन्फॉर्मेशन। आपके कोई भी डाउट्स हों तो वो आप हमें हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इसी तरह की videos देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Tech House चैनल को। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।